गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और पॉलिटी में हम लोग उसका अध्ययन कर रहे हैं। पॉलिटी का जो क्रैश कोर्स भी लॉन्च किए हुए हैं, जो भाई आपसे टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ाते हैं। और यह है किताब सिक्स टू ट्वेल्व का जो पॉलिटी है उसको भी हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। उसी में सिक्स का पॉलिटी है और पॉलिटी से संबंधित है उसका भाग दो कहिए, लेकिन अध्याय तो चार है, तो देखते हैं इसमें क्या है। लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्व, उसके बारे में यानी राज्य व्यवस्था से संबंधित क्वेश्चन है। तो लोकतांत्रिक सरकार यानी डेमोक्रेटिक जो सरकार होती है उसके कौन कौन से मुख्य तत्व होते हैं उसके बारे में आपको इसमें पढ़ाया जाएगा। यानी इस पाठ में हम लोग क्या पढ़ेंगे, इस पाठ में आप यानी आप लोग लोकतांत्रिक सरकार के कामों को प्रभावित करने वाली कुछ मुख्य बातों के बारे में पढ़ेंगे। इस इनमें लोगों की भागीदारी, समस्याओं का समाधान, समानता और न्याय के विचार शामिल हैं। ये सभी लोकतांत्रिक व्यवस्था को सफल बनाते हैं। अगर लोकतांत्रिक व्यवस्था न हो तो क्या होता? जैसे अब कल भी अफ्रीका का बात देख लीजिए, अपने ही देश के आस पड़ोस में यानी बगल में पड़ोसी पाकिस्तान देख लीजिए, बार बार तानाशाह शासन रहता है वहाँ पर, तो कैसी वहाँ की समस्या होती है उत्पन्न। इराक का, सीरिया का हाल देख लीजिए, वो सब स्थिति कैसी है, ये तो कहने की बात है ही नहीं। और इसे जानने के लिए हम लोग दक्षिण अफ्रीका में रहने वाली एक माया नाम की कैरेक्टर है, उसके बारे में उसकी कहानी हम लोग पढ़ेंगे। और ये पूरी दुनिया का मैप है, इसमें कहाँ कहाँ आपको पढ़ाई होगा, भारत के लोग पढ़ेंगे। और हम लोग क्या पढ़ेंगे तो दक्षिण अफ्रीका के बारे में भी पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दक्षिण अफ्रीका एक ऐसा देश है जहाँ कई प्रजातियों के, मतलब जो आदमी ये है ना, इसके भी कई प्रजातियाँ हैं, यानी श्वेत यानी गोरे और श्वेत काले, जिनकी त्वचा का रंग सांवला है, जैसे भारतीय। जोहान्सबर्ग में रहने वाली ग्यारह वर्ष ग्यारह वर्ष की दक्षिण अफ्रीकी लड़की, क्या नाम है इनका, माया नायडू, एक दिन पुराने बक्सों की सफाई करने में अपनी माँ की मदद कर रही थी। उसे एक रजिस्टर यानी स्क्रैप बुक मिला उसको। अब देखिए उस रजिस्टर में क्या लिखा है, मिला जो अखबार की कतरनों और तस्वीरों से भरा हुआ था। उसमें एक पंद्रह साल के स्कूल जाने वाले लड़के की बहुत सारी तस्वीरें थी। माया ने जब उस लड़के के बारे में अपनी माँ से पूछा तो उसे पता चला कि उसका नाम था हेक्टर पीटरसन। क्या नाम था उसका? Hector Pieterson. उसको पुलिस ने गोली मार दी थी। माया को बड़ा झटका लगा। उसने पूछा भाई क्यों मारा गोली इसको? तो देखिए वो लोकतंत्र का समर्थक रहा होगा। कहाँ गया? माया की माँ ने समझाया कि दक्षिण अफ्रीका, एक मिनट यहाँ से पढ़ा जाए या यहाँ से पूछा क्यों, हाँ ठीक है, क्यों माया के, हाँ आगे है, माया की माँ ने समझाया कि दक्षिण अफ्रीका पहले रंग भेद कानून से शामिल में से शासित था, यानी वहाँ पर जो शासन व्यवस्था थी वहाँ पर वो रंग के आधार पर होती थी। रंग भेद का मतलब त्वचा यानी चमड़ी के रंग के आधार पर भेदभाव करना होता है। दक्षिण अफ्रीका की प्रजातियां इस आधार पर अलग अलग समूहों में बटी हुई थी।
वहाँ के कानून के मुताबिक श्वेत, अश्वेत, भारतीय एवं अन्य प्रजातियों को एक दूसरे से संबंध बनाने की इजाज़त नहीं थी। विभिन्न प्रजातियों के लोग न तो एक दूसरे के आसपास रह सकते थे और न ही आम सुविधाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं। कल्पना कीजिए भारत में ऐसा होता तो क्या होता। आगे बढ़ते हैं। माया को अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था। रंग भेद कानून के तहत जिस तरह का जीवन था उसके बारे में बताते हुए माया की माँ की आवाज़ में बहुत गुस्सा था, मतलब कि वो भी पीड़ित थी। उन्होंने बताया कि श्वेत और अश्वेत लोगों के अस्पताल अलग होते थे और अस्पताल की गाड़ियाँ भी अलग होती थी। श्वेत लोगों के लिए जो अस्पताल की गाड़ियाँ थी वे ज़रूरत के सामानों से सुसज्जित होती थी, मतलब कि वो एसी होगा मान लीजिए, उसमें वेल मेंटेन होगा। जबकि अश्वेत लोगों के लिए जो गाड़ियाँ थी उनमें सुविधाएँ उपलब्ध नहीं थी। उनके लिए रेल एवं बसें अलग होती थी। यहाँ तक कि श्वेत और अश्वेत लोगों के लिए बस स्टैंड भी अलग थे, टाउन ही अलग बना दिया था। अश्वेत लोगों को देखिए, अश्वेत लोगों को वोट देने की इजाज़त नहीं थी। देश की सबसे अच्छी ज़मीन श्वेत लोगों के लिए आरक्षित थी। अश्वेत लोगों को खेती के लिए सबसे घटिया ज़मीन मिलती थी। इससे पता चलता है कि अश्वेत लोगों एवं भारतीयों को श्वेत लोगों के बराबर नहीं माना जाता था, उनके साथ भेदभाव किया जाता था। दक्षिण पश्चिमी हिस्से में एक शहर था, क्या नाम उसका? सोवेटो, जहाँ सिर्फ अश्वेत लोग ही रहते थे। हेक्टर पीटरसन वहीं रहता था। वहाँ के श्वेत लोग अफ्रीकांस, क्या बोलते थे वहाँ के श्वेत लोग? तो अफ्रीकांस भाषा बोलते थे। और हेक्टर और स्कूल के अन्य विद्यार्थी पर इस भाषा को सीखने के लिए जोर डाला जा रहा था। वे अपनी भाषा, कौन? अश्वेतों की भाषा क्या है? जुलू। वे अपनी भाषा जुलू सिखाना चाहते थे। कौन? तो देखिए श्वेत लोग, अब सॉरी, ये श्वेत लोग क्या बोलेंगे? अफ्रीकन्स। लेकिन हेक्टर जो अश्वेत है ये क्या बोलेगा? इसकी भाषा वहाँ पर जुलू, अश्वेत के लोग भाषा जुलू थी, सीखना चाहते थे, ये लोग जुलू सीखना चाहते थे। हेक्टर अपने सहपाठियों के साथ मिलकर अफ्रीकांस सीखने का विरोध कर रहा था कि हम तुम्हारी भाषा न सीखेंगे। अब क्या होगा? दक्षिण अफ्रीका के पुलिस ने विरोध करने वाले इन लोगों को बड़ी बेरहमी से पीटा और भीड़ पर गोलियां चला दी। तो अब क्या होगा? उनमें से एक गोली हेक्टर को लगी और वह मारा गया। यह घटना है 16 जून 1976 की बात है। तब क्या होगा? अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस और उनके जाने माने नेता नेल्सन मंडेला ने रंगभेद के खिलाफ बहुत लंबे समय तक संघर्ष किया। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें सफलता मिली और दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश बना। सब तब से सभी प्रजातियों के लोग लोगों को वहाँ बराबर माने जाने लगा है। यानी अब सब के सब क्या है वहाँ पर तो बराबर हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, अश्वेत लोग किस किस तरह से भेदभाव का सामना कर रहे थे, इसकी सूची बनाइए बनाइए। और आगे बढ़ते हैं। अब भागीदारी क्या होगा देख लेते हैं। हमारे यहाँ नियमित रूप से चुनाव अब क्यों होते हैं बताइए।
आपने या हम लोग पिछले पाठ में पढ़े थे कि लोकतंत्र में लोग क्या करेंगे, निर्णय लेते हैं, वो वोट देकर ही अपने निर्णय का चुनाव करते हैं। चुनाव में वोट देकर वे अपने प्रतिनिधि चुनते हैं। ये प्रतिनिधि ही लोगों की तरफ से निर्णय लेते हैं। यह मानकर चला जाता है कि प्रतिनिधि निर्णय लेते वक्त लोगों की ज़रूरतों और मांगों को ध्यान में रखेंगे। क्यों भाई? क्योंकि वो वोट लेकर तो जनता से ही आए हैं ना, तथा जनता के हित पर ध्यान देंगे, उसका ख्याल रखेंगे। सभी सरकारों को एक निश्चित समय के लिए चुना जाता है। भारत में यह अवधि पाँच वर्ष है, अमेरिका में चार वर्ष है। एक बार चुने जाने के बाद सरकार पाँच वर्ष तक सत्ता में रहती है। सरकार का फिर से सत्ता में बने रहना तभी संभव होगा जब लोग उसे बार-बार चुने। चुनाव का समय लोगों के लिए वह घड़ी है जब वे लोकतंत्र में अपनी ताकत को महसूस करते हैं। यानी आप अगर किसी जनता के लायक काम न करिएगा तो आप वोट में हार जाइएगा। और इस तरह से नियमित चुनाव होने से लोगों का सरकार पर नियंत्रण बना रहता है। अब भागीदारी के बहुत सारे तरीके हैं वोट देने के, मतलब कि जो चुनाव होगा प्रतिनिधि का, उसके बहुत सारे तरीके हैं। चुनाव पाँच वर्ष में एक बार होते हैं। वोट देने के अलावा लोकतांत्रिक सरकार के निर्णयों और नीतियों में लोगों के भाग लेने के और भी कई तरीके हैं। लोग सरकार के कार्यों में रुचि लेकर उसकी आलोचना करके भी अपनी भागीदारी निभाते हैं। और ये तो टीवी देखते होइएगा, न्यूज़ चैनल अगर आजकल जो हर कोई सोशल नेटवर्किंग साइट पर है ही तो, तो खूब देखता होगा, खूब उसको पता होगा कि आजकल क्या हो रहा है। अगस्त 2005 में जब एक खास सरकार ने बिजली का किराया बढ़ा दिया तो लोगों ने अपने विरोध बहुत ही तीखे रूप में व्यक्त किया। लोगों ने जुलूस निकाले। आज सी ए और एन आर सी और रंग बिरंगे क्या क्या हो रहा है देखिए। ये बात दूसरी है कि लोग विरोध क्यों कर रहे हैं तो समझने वाली बात है। जुलूस निकाले, हस्ताक्षर अभियान चला। सरकार ने अपने निर्णय के बचाव में तर्क दिए, लोगों को समझाने की कोशिश की, लेकिन अंततः उसे लोगों की मांग मांगनी पड़ी और बिजली के बढ़ाए गए दामों को घटाना पड़ा। सरकार को अपना निर्णय बदलना पड़ा क्योंकि वह आम जनता के प्रति क्या है, जिम्मेदार है। ऐसे कई तरीके हैं जिनके द्वारा लोग अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं और सरकार को यह समझा सकते हैं कि उसे क्या कार्रवाई करनी चाहिए। इन तरीकों में धरने, जुलूस, हड़ताल, हस्ताक्षर अभियान आदि शामिल है, लेकिन हिंसा कहीं नहीं है, देख लीजिए। इनके जरिए जो बात गलत है और न्यायसंगत नहीं है उन्हें सामने लाया जाता है। अब देखिए, सरकार जिम्मेवार है तो क्या करेगी? सरकार बाढ़ पीड़ितों को मुआवजा देती है। यहाँ पर पानी की व्यवस्था है। दुख की बात है कि पानी की जो लाइन है ये बड़ी लंबी है, लेकिन सरकार तो कुछ तो व्यवस्था की ही हुई है। आगे बढ़ते हैं। अखबार, पत्रिकाएं एवं टेलीविज़न भी जनता से जुड़े मुद्दों और सरकार की जिम्मेदारियों पर चर्चा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। तभी तो टीवी पर देखिए शाम को या दिन कभी भी हमेशा चार पाँच बैठकर लाइव डिबेट करते रहते हैं, ये नहीं कहेंगे कि भूख रहे हैं। जहाँ यह सच है कि लोकतंत्र लोगों की भागीदारी का मौका देता है, वहीं यह भी सच है कि सभी वर्ग के लोगों को यह मौका नहीं मिल पाता है। लोगों के लिए भागीदारी का एक अन्य तरीका यह भी है कि वे आंदोलन करें, बगावत करें, जो सरकार और उसके काम करने के तौर तरीकों को चुनौती देती है। दलितों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों, महिलाओं एवं अन्य लोगों की भागीदारी अक्सर इन आंदोलनों के जरिए ही हो पाती है। आगे देखेंगे, अगर देश के लोग सजग हैं, जागरूक रहेंगे तो क्या करेंगे, सरकार के काम का विरोध करेंगे, अपना तर्क रखेंगे, बताएंगे कि भाई तुम ऐसा न करो नहीं तो उससे घाटा है। इस बारे में रुचि लेते हैं कि देश कैसे चलाया जाता है, तो उस देश की सरकार का लोकतांत्रिक स्वरूप क्या होगा, तो और मजबूत हो जाएगा। अगली बार अगर हमें शहर, कस्बे या गांव की गली में कोई जुलूस गुजरते दिखे तो हम समझ जाएंगे कि क्या हो रहा है। हम एक क्षण रुक कर पता करेंगे। नॉर्मल बात है, तो हर कोई बच्चा बच्चा जानता है कि भाई वो क्या होता है, लेकिन कक्षा सिक्स की बात है तो उसमें उस टोन में लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, उसमें भाग लेने वाले लोग कौन हैं और वे किस मुद्दे पर इतना गर्मी में घूम रहे हैं। विवादों का अब समाधान कैसे हो, इसके भी कई तरीके होगा। हम लोग क्या पढ़े कि माया की कहानी कहानी पढ़े थे कि कैसे विवादों और समस्याओं के समाधान के लिए कई बार हिंसा का प्रयोग किया जाता है, लेकिन ऐसा इसलिए होता है कि एक समूह यह मान लेता है कि दूसरे समूह को विरोध करने से रोकने के लिए बल का इस्तेमाल करना उचित है। अब माया की कहानी को फिर दोबारा पढ़िए, सोचिए। आगे बढ़ते हैं। विवाद विवाद तब उभरता है जब विभिन्न संस्कृतियों, धर्मों, क्षेत्रों और आर्थिक पृष्ठभूमियों के लोग एक दूसरे के साथ तालमेल नहीं बिठा पाते हैं। उनके बीच का अंतर बहुत बढ़ जाता है, खाई बढ़ जाती है, दूरियां बढ़ जाती है, विश्वास कहीं खो जाता है। ऐसा तब भी होता है जब कुछ लोगों को लगता है कि उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है, यानी अगर वो सोच ले, उनके फियर हो जाए कि भाई तू तो हमारे साथ जुल्म कर रहा है। लोग अपने विवादों को ख़त्म करने के लिए हिंसात्मक तरीके भी अपनाते हैं, जिससे अन्य लोगों में भय और असुरक्षा की भावना फैलती है। सरकार की यह जिम्मेदारी है कि वह विवादों का समाधान करे। अब आगे बढ़ते हैं, समाज के कुछ विवादों के बारे में पढ़ेंगे और हम लोग जानते हैं और यह समझे कि सरकार इन समाधान में क्या भूमिका निभाती है। आजकल देख रहे हैं चारों तरफ क्या हो रहा है। धार्मिक जुलूस और उत्सव कई बार समस्या का कारण बनते हैं। उदाहरण के लिए धार्मिक जुलूस किस रास्ते पर निकलते हैं, यही कई बार विवाद का कारण बन जाता है। कई बार हिंसा भड़काने का खतरा रहता है, सॉरी भड़कने का खतरा रहता है। कभी-कभी जुलूस के लोग उत्तेजित हो जाते हैं और कभी लोग जुलूस पर पत्थर फेंकने या उसे रोकने की भी कोशिश करने लगते हैं। और सरकार, खासकर पुलिस, ऐसे मौकों पर बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। पुलिस की ज़िम्मेदारी यह सुनिश्चित करने की होती है कि आपस में टकराव की स्थिति न हो, हिंसा न भड़के। वह सभी पक्षों को एक जगह बिठाकर बात करवाती है तथा विवाद का समाधान करने के लिए एक समिति गठन कर देती है। अब भारतीय संविधान में बुनियादी नियम और कानून दिए गए हैं। ये कानून सरकार और लोगों के लिए हैं, सबको इनको मानना पड़ता है। विवादों का समाधान इन्हीं कानून यानी कि संविधान के अनुसार और भारत का जो पीनल कोड है सब बना हुआ है वो तो सजा करने पर, लेकिन जो भी कानून का समाधान होगा भारत में वह संविधान में जो लिखा गया है उसी आधार पर होता है। आगे देखिए, नदियाँ भी कई बार विवाद का कारण बन जाती है। कुछ नदियाँ एक से अधिक राज्यों से होकर बहती है। जिन राज्यों से नदी गुजरती है उनके बीच नदी के पानी का बंटवारा विवाद का कारण बन जाता है। उदाहरण तो हर आप लोग को याद होगा ही कि कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच कावेरी नदी पानी को लेकर चल रहे विवाद के बारे में सुना होगा। कर्नाटक में क्या है तो कृष्ण राजा सागर बांध है। बांध में भरा हुआ पानी कई जिलों में सिंचाई के काम आता है। इस पानी से बेंगलुरु शहर की जरूरतें भी पूरी की जाती है। और तमिलनाडु का है तो तमिलनाडु में क्या है, मेटूर बांध है। मेटूर बांध में भरे हुए इसी नदी के पानी यानी सब कावेरी नदी पर ही बांध है। पानी से राज्य के डेल्टा क्षेत्र में सिंचाई होती है। ये कावेरी नदी का पिक्चर देखिए कैसे घाटियों से बह रही है। और दोनों बांध एक ही नदी पर बने हुए हैं। कर्नाटक का कृष्ण राज सागर बांध कावेरी नदी के ऊपरी छोर पर है और मतलब अप स्ट्रीम में है, और तमिलनाडु का मेटूर बांध नदी के डाउन स्ट्रीम में है। मेटूर बांध में पानी तभी भरा जा सकता है जब कृष्णराज सागर बांध से पानी छोड़ा जाए। दोनों राज्यों को अपने लोगों की ज़रूरत के लिए भरपूर पानी चाहिए जो कि नहीं मिल पाता। इससे अब क्या होगा तो विवाद उत्पन्न हो जाएगा। और यह विवाद कब आगे बढ़ता है, जब वोट होने वाली होती है, तब राष्ट्रीय सरकार को कदम उठाना पड़ता है ताकि दोनों राज्यों के लिए पानी का सही बंटवारा हो पाए। अब आगे देखिए, समानता और न्याय, ये एवं न्याय ये क्या है। लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य विचारों में से एक है उसका न्याय एवं समानता के प्रति वचनबद्ध होना। न्याय एवं समानता को एक दूसरे से अलग नहीं दिया जा नहीं किया जा सकता। अब माया की ही कहानी देख लीजिए, क्या उसके साथ न्याय और समानता उसके पहले जो दक्षिण अफ्रीका की कहानी थी वहाँ हो रहा था, नहीं हो रहा था। आगे बढ़ते हैं, अस्पृश्यता यानी छुआछूत की प्रथा अब कानून द्वारा रोक लगा दी गई है। लंबे समय तक दलित लोगों को शिक्षा, स्वास्थ्य एवं यातायात की सुविधाओं से वंचित रखा गया। पहले हालात यह थे कि उन्हें सार्वजनिक मंदिरों में घुसने तक नहीं दिया जाता था। डॉक्टर अंबेडकर, जिनके बारे में हम पहले पढ़े हैं, कई अन्य लोगों ने जोर देकर कहा कि यह प्रथा क्या है तो अमानवीय है।
और न्याय सभी को प्राप्त हो सकता है। अब क्या हो, और न्याय तो अब तभी प्राप्त हो सकता है जब लोगों के साथ बराबरी का व्यवहार हो। ये किनका तो अंबेडकर का कथन था। आगे देखिए, सरकार भी समानता और न्याय की जरूरत को पहचानती है और उन समूहों के लिए विशेष प्रावधान करती है जो समाज में अभी बराबर नहीं माने जाते हैं। इसलिए सरकार ने क्या किया तो आरक्षण विशेष प्रावधान का व्यवस्था कर दिया। जैसे हमारे समाज में यह आम प्रवृत्ति है कि लड़कों की देखभाल लड़की से ज़्यादा करते हैं, इसका मतलब है कि समाज लड़कियों को उतना महत्व नहीं देता जितना कि वो लड़कों को देते हैं। यह धारणा गलत एवं अन्यायपूर्ण है। इसे दूर करने के लिए सरकार ने कुछ कदम उठाए हैं। सरकार ने कुछ विशेष प्रावधान किए हैं जिससे लड़कियां अपने साथ होने वाले अन्याय से छुटकारा पा सकेंगी। उदाहरण स्वरूप सरकारी स्कूल और कॉलेजों में लड़कियों की फीस खत्म या कम कर दी गई है। तो मतलब क्या होगा कि अब लड़कियां अधिक से अधिक पढ़ेंगी। आगे देखिए, अब कुछ अभ्यास दिया हुआ है, देखते हैं। आज दक्षिण अफ्रीका में माया का जीवन कैसा होगा? तो आज तो वहाँ पर सब कुछ बराबर है, न्याय, समानता, मौका, भेदभाव से कुछ स्थिति नहीं है, तो आज वो बराबर। लेकिन वो इतिहास, इतिहास तो काला जो अध्याय है उसका वो तो है ही, लेकिन आज वहाँ पर सब कुछ सुधर चुका है। किन विभिन्न तरीकों से लोग सरकार की प्रक्रियाओं में भाग लेते हैं? तो सरकार की प्रक्रिया में लोग कैसे भाग लेंगे? प्रत्यक्ष रूप से ले सकते हैं या अप्रत्यक्ष रूप से ले सकते हैं। प्रत्यक्ष रूप से वोट देकर लेते हैं, उसमें सरकार का कोई प्रतिनिधि को लोग जिता सकते हैं या उसको हरा सकते हैं, वो या रैली कर सकते हैं, धरना प्रदर्शन कर सकते हैं प्रत्यक्ष रूप से, और इस तरह से वे दबाव बना देंगे। विभिन्न विवादों और मुद्दों को सुलझाने के लिए सरकार की जरूरत क्यों होगी? क्योंकि सरकार क्या है तो एक मध्यस्थ है और यह जनता के द्वारा चुनी गई सहाय, तो क्या करेगी? अगर कोई विवाद होगा तो जनता के ही बीच में विवाद होगा तो कौन सुलझाएगा? सरकार ही ना सुलझाएगी, तभी ना सरकार का अस्तित्व कायम है, क्योंकि सरकार लोक कल्याणकारी है। सभी लोगों के साथ समानता का व्यवहार हो, इसे सुनिश्चित करने के लिए सरकार क्या कदम उठाती है? तो वही जो लड़की और लड़कियों में एस सी एस टी सामान्य वर्ग में बहुत सारे अंतर हैं। पहले बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको पढ़ने का मौका कम मिला है, आर्थिक कारण से हो, सामाजिक कारण से हो, सरकार क्या करेगी, उन सबको बराबर करने का व्यवस्था की हुई है और बहुत सारे कानून बनाई हुई है। और आगे बढ़ते हैं, पाठ को एक बार और पढ़कर लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्वों की एक सूची बनाइए, उदाहरण समेत लिखिए सभी लोग कैसे बराबर हैं। तो ये आप कमेंट कर दीजिएगा। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद हम लोग इकाई तीन में पढ़ेंगे और इसमें क्या है इकाई तीन में, इसमें स्थानीय और सरकार और प्रशासन यानी कि ग्राम पंचायत के बारे में पढ़ेंगे। तब तक धन्यवाद, आशा करते हैं अच्छा लगे जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।